कुंडली में मोजूद सूरी ग्रह को पिता या जेट का दर्जा दिया जाता है जिस चादक की कुंडली में सूरी की स्थिती सही ना हो या उनका ताप अधिक हो तो उसे सूरी को जल चड़ाने की सला दी जाती है ताकि उनकी शांती हो सके लेकिन कई बार ऐसा होता है कि नियमी तोर पर जल चड़ाने के बाद भी कोई अपेक्षित परणाम हासित नहीं हो पाते हैं इन हालातों में इन उपायों से विश्वास उठने लगता है जो कि किसी भी रूप में सही नहीं है। हो सकता है कि आप कुछ ऐसा कर रहे हो जिससे कि वह उपाय विफल हो रहा हो या फिर आपका तरीका सही ना हो। सूरी देप को जल चड़ाने का सबसे पहला नियम यह है कि उन्हें सुबह आठ वजे से पहले ही अर्ध दे देना चाहिए। नियमित किरियाओं से मुक्त होकर रुस्नान करने के बाद ऐसा किया जाना चाहिए। सूरी को जल देने के लिए शीशे, प्लास्टिक, चांदी, आदि किसी भी धातू के बरतन का प्रियोग नहीं करना चा जल में गुड़िया चाबल भी मिला लेते हैं। सूरी को जल देते समय आपका मुख पूर्व दिशा की ओर होना चाहिए। अगर कभी पूर्व दिशा की ओर सूरी नजर ना आएं तो उस कंडिशन में भी उसी दिशा की ओर मुख करके अर्ध देना चाहिए। सूरी को जल पहनका सूरी को जल देना जादा पिरभावी माना गया है जल अरपित करने के बाद धूप अगरवत्ती से पूजा भी करना चाहिए तो इस तरह से हमने आपको बताया कि अगर आप सूरी को अर्दि देते समय ये गलतियां करेंगे या ये इस तरह की साबधानी बरतेंगे तो आपको अपेक्षित फल मिलेगा और आपको इन सब नियमों का ध्यान रखना चाहिए नहीं तो आपको नुकसान हो सकता है इस वीडियो को जादा से जादा लोगों के साथ शेयर जरूर करें और हमारे इस चैनल को जिसका नाम है देशी भक्ती इसको सब्सक्राइब करें औ और वेल आइकन जरूर दबाएं मिलते हैं अगले वीडियो में नमस्कार